हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरा एक नया मैरिज पेंटिंग वीडियो पर। तो चलिए वीडियो को फर्स्ट से लास्ट तक बने रहिए और मैं आप लोगों को आज मैरिज पेंटिंग का कुछ बहुत ही सीक्रेट चीज़ बताने वाला हूं, जो कि हो सकता है आपको मददगार मिलेगी। तो दोस्तों चलिए वीडियो को फटाफट एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक मुझे मोटिवेट करता है ऐसे वाले वीडियो बनाने के लिए। तो हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा तभी आपको पहले देखने का मौका मिलेगा। दोस्तों मैरिज पेंटिंग मैरिज पेंटिंग अगर आप करते हैं या फिर आप अगर एक नया पेंटर हैं, मैरिज पेंटिंग का अच्छा डिजाइन बनाना चाहते हैं, तो मैं आज आपको एक बहुत ही एक सीक्रेट चीज़ बताऊंगा जो कि आपको बहुत बहुत ही मदद करेगी। और आप कैसे जल्द से जल्द मैरिज पेंटिंग कर पाएंगे इसके बारे में मैं आपको एक सीक्रेट चीज़ बताने वाला हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ज़्यादातर मैंने अपने तरीके से मैरिज पेंटिंग को तीन भागों में डिवाइड किया हूँ और जो पहला है वो बहुत ही इजी है, जो दो नंबर वाला है वो मीडियम है और जो तीसरा होता है बहुत ही हार्ड है। तो चलिए इन तीनों पेंटिंग के बारे में जानते हैं, मतलब इजी, मीडियम और हार्ड। और इन तीनों को जानने के बाद हमें क्या फ़ायदा मिलेगा, इसको आप वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और जो पहला वाला वीडियो होता है, जो इजी स्टेप होता है, ठीक है, इजी मैरिज पेंटिंग जो होता है, क्या होता है कि जो बैकग्राउंड होता है, आउटलाइन होता है, वो बस ब्लैक कलर देने के बाद जो जहाँ कलर लगेगा उससे बस कलर भर देना है और बस उसे छोड़ देना है दूल्हा और दुल्हन के नाम लिखकर। ये होता है बहुत ही इजी तरीका।
और जो सेकंड फार्मूला होता है वो बस, और सेकंड फार्मूला होता है सिंपल मैरिज पेंटिंग, यानी कि मैं जो सब मैरिज पेंटिंग करता हूँ और जो सब मैं अपने यूट्यूब चैनल पे छोड़ता हूँ वो मीडियम क्लासिकल पर जाएगा और मीडियम मैरिज पेंटिंग के हिसाब से वही कैटेगरी पर आएगा मेरे ख्याल से। और मैं ज़्यादातर ही वो मीडियम वाला पेंटिंग करता हूँ, क्योंकि रोज़ जो शादी का सीज़न होता है कहीं ना कहीं एक दिन में चार ठो पाँच ठो छः ठो भी लिखना पड़ता है, इसीलिए मैं मीडियम ही करता हूँ। और जहाँ हार्ड करता हूँ वहाँ तो अलग ही चीज़ है, लेकिन हमेशा मैं कोशिश करता हूँ मीडियम वाला पेंटिंग को चूज़ करने के लिए, क्योंकि ना ही उसी में कोई दिक्कत उठाना पड़ता है, ना ही कोई उसी में कुछ ऐसा करना पड़ता है, ना ही कुछ आपको कुछ तकलीफ होती है। क्योंकि फिर से बहुत सारे मैरिज पेंटिंग करने जाना पड़ता है, तो भी इसीलिए मुझे सिंपल सा और मीडियम आर्ट को चूज़ करना पड़ता है। तो चलिए वीडियो को फिर से बने रहिए, मैं आप लोगों को मतलब वन और टू और थ्री जो मैं सिंपल वे बताया था उसी के बारे में फिर से मैं बताऊंगा एक एक कर। और तीसरा जो होता है वो हार्ड पेंटिंग, यानी कि एक ही पेंटिंग को दो दिन तक करना, एक ही पेंटिंग को आप आठ घंटे दस घंटे लगाना, और इसका कीमत आप जानते होंगे कितना होता है। इतना मेहनत करते हुए भी अगर आपको अच्छा अच्छा कीमत नहीं मिलेगा, आपको अच्छा दाम नहीं मिलेगा, तो फिर आप उतना टाइम करके फ़ायदा यही होता है दोस्तों कि बस नाम कमाओ, लेकिन पैसे के बारे में उम्मीद छोड़ दो। क्योंकि मैरिज पेंटिंग ऐसा एक चीज़ होता है जो कि आपको एक दिन में चार ठो पाँच ठो भी करना पड़ता है। इसीलिए आपको आपको ही डिसाइड करना पड़ेगा कि आप हार्ड करेंगे, इजी करेंगे, या फिर आपको बहुत ही मीडियम ही करेंगे। ज़्यादातर इन तीनों स्टेप पर जो नए पेंटर होते हैं वो पहला स्टेप ही अपनाते हैं, और और जिनको अच्छा खासा पेंटिंग करना आ जाता है और वैसे भी वो लोग मीडियम वाला को फॉलो करते हैं और ज़्यादातर वो तीन चार ठो पेंटिंग एक दिन में कर लेते हैं। और ज़्यादा से बेहतर से बेहतर जो पेंटिंग होता है, जो हार्ड पेंटिंग होता है ज़्यादातर वो बहुत ही एक्सपीरियंस लोग, एक्सपीरियंस पेंटर करते हैं और वो कहीं ना कहीं एक ही दिन में एक पेंट मैरिज पेंटिंग करके संतुष्ट होते हैं। इस मैरिज पेंटिंग के बारे में अगर मैं बोलूँ तो दीवार है, प्लास्टिक पेंट्स दिया गया है और बहुत ही बेहतरीन है दीवार और इसे ध्यान देकर करना पड़ता है क्योंकि जहाँ प्लास्टिक पेंट लगा हुआ होता है वहीं पे आप अगर कलर अगर मोटा नहीं रहेगा तो कहीं ना कहीं क्या होता है, कलर बह जाता है और पेंटिंग ख़राब हो जाता है। और कभी-कभी दिमाग भी हमें काम नहीं करता जहाँ प्लास्टिक पेंट इतना ज़्यादा दिया गया हो। और वहीं पे मैंने देखिए प्लास्टिक पेंट विथ डिस्टेम्पर के साथ काम कर रहा हूँ बड़े ध्यान से और चालाक से। एक मैरिज पेंटिंग करने के लिए आप लोगों को काफ़ी ही दस नंबर या फिर बारह नंबर ब्रश और बस छोटा बहुत आउटलाइन बनाने के लिए या फिर जो दूल्हा दुल्हन का नाम होता है वो सब लिखने के लिए आपको चार नंबर या फिर पाँच नंबर का लॉन्ग हेयर, इन दोनों ब्रश ही आप लोगों को काफ़ी हो जाएगा। अगर आप मैरिज पेंटिंग करने में थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस लिए होंगे तो आपको चार पाँच लॉन्ग हेयर और दस से बारह इन दोनों दोनों ब्रश से ही आप काम चला लेंगे। और मैं तो दो ही ब्रश से ही काम चला लेता हूँ और पास में मैं जो बाल्टी का डब्बा होता है वही बाल्टी पर पानी रखता हूँ और एक ही बार कोई कलर से डुबाने के बाद फिर से फिर पानी के माध्यम से ब्रश को साफ कर लेता हूँ, फिर वही ब्रश से हमेशा काम चलाकर मैरिज पेंटिंग को ख़त्म कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए बहुत ही इजी फंडा है और आप अगर कहीं ना कहीं इस टाइप का मैरिज पेंटिंग करते हैं या फिर आप हमेशा रोज़ एक नया नया डिजाइन करना चाहते हैं तो आपको यह ध्यान देना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं आपको एक ही पिक्चर को पहले इम्पोर्टेंट देना पड़ेगा। जैसे कि मैं देखिए यहाँ कृष्ण भगवान बनाया हूँ, जो फेस बनाया हूँ उस फेस को थोड़ा सा इम्पोर्टेंट देते हुए बस और बाकी सब सिंपल कर दिया। ये होता है एक तरीका। आप कहीं ना कहीं कोई मैरिज पेंटिंग करने जाते हैं तो आपको एक सिंपल सा पहले पिक्चर अच्छे से बना लेना है और उसके बाद सिंपल एक चीज़ आपको वहीं पे ऐड कर देना है, क्योंकि हर पेंटिंग आप खास नहीं कर सकते क्योंकि आप लोगों के पास भी टाइम नहीं होता है। इसीलिए आपको एक ही पेंटिंग को ध्यान देते हुए बाकी सबको सिंपल सा करना पड़ेगा और मैं तो यही कर कर रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, आज का वीडियो उतना ही है। अगर कुछ कमी रह गई है इन्फॉर्मेशन की तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा। धन्यवाद, बाय बाय।